नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अभी और आप देख रहे हैं Tech Unboxing. और गाइस आज की इस वीडियो में हम अनबॉक्स करने वाले हैं रियलमी का newly launch smart TV 4K जो है 50 इंच का। और आप देख सकते हो ये रहा उसका मैसिव रिटेल बॉक्स पैकेजिंग। यहाँ पे बॉक्स के आगे की तरफ उन्होंने लिखा है डेयर टू लीप और यहाँ पे बॉक्स पे आपको कई सारे उसके फीचर्स एंड स्पेसिफिकेशंस देखने मिलते हैं, जैसे कि built in Chromecast, Dolby Vision, Dolby Atmos support, T U E Rheinland certification, जिन्हें हम वीडियो में देखेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे हम करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग और आप देख सकते हो काफ़ी शानदार बॉक्स पैकेजिंग में यहाँ पे आपको ये टीवी देखने मिलता है। उसी के साथ यहाँ पे अगर मैं बॉक्स कंटेंट की बात करूँ तो आपको स्टैंड देखने मिलते हैं, कुछ एडिशनल स्क्रूज उन्होंने प्रोवाइड किया है, पावर कॉर्ड, एवी की केबल आपको देखने मिलते हैं, remote control, triple A batteries और उसके यूजर मैनुअल्स भी प्रोवाइड किए हैं। सो गाइस सबसे पहले यहाँ पे जो इसके स्टैंड्स है उन्हें हम फिक्स करते हैं। काफ़ी ईजिली आप इन्हें यहाँ पे फिक्स कर सकते हो। और यहाँ पे हम करेंगे इसे पावर ऑन और करेंगे इसमें सारी चीज़ें सेटअप। और जब तक हम इसमें सारी चीज़ें सेटअप करते हैं यहाँ पे आप देख सकते हो उसके कुछ की स्पेसिफिकेशंस को। सो गाइस यहाँ पे हमने पावर ऑन करके इसमें सारी चीज़ें सेटअप कर दी है। तो सबसे पहले यहाँ पे मैं बात करना चाहता हूँ इसके बिल्ड क्वालिटी की। तो यहाँ पे आपको मेटल प्लस प्लास्टिक की बिल्ड इसमें देखने मिलती है। हाई क्वालिटी प्लास्टिक स्टैंड्स उन्होंने यहाँ पे यूज़ किए और आप देख सकते हो यहाँ पे आगे की तरफ रियलमी की काफ़ी बढ़िया बैचिंग देखने मिलती है। उसी के नीचे की तरफ यहाँ पे एलईडी लाइट्स इंडिकेटर उन्होंने प्रोवाइड किए Built-In Google Assistant के लिए। साइड में आपको दो फार फील्ड माइक्स देखने मिलते हैं। और यहाँ पे अगर मैं पोर्ट्स की बात करूँ तो थ्री HDMI port आपको देखने मिलते हैं, एक एवी का इनपुट उन्होंने प्रोवाइड किया है, एंटीना इनपुट देखने मिलता है, दो यूएसबी पोर्ट प्रोवाइड किए, ऑप्टिकल इनपुट, लैन का पोर्ट भी देखने मिलता है। उसी के साथ पीछे की तरफ यहाँ पे आपको एक नेविगेशन बटन देखने मिलता है जिसकी हेल्प से आप टीवी को पावर ऑन, पावर ऑफ और उसे नेविगेट कर सकते हो, प्लस गूगल असिस्टेंट को भी टर्न ऑन और टर्न ऑफ कर सकते हो। सो गाइस ओवरऑल जो इस पर्टिकुलर टीवी की बिल्ड है बहुत ही बढ़िया आपको देखने मिलते हैं। फिर हम बढ़ते हैं इसके डिस्प्ले की तरफ। तो यहाँ पे आपको 50 इंच का 4K display इसमें देखने मिलता है, जो यहाँ पे आता है Dolby Vision and Chroma Boost technology के साथ, जहाँ पे आपको काफी विविड कलर्स देखने मिलेंगे और काफी बढ़िया कॉन्ट्रास्ट रेशियो भी आपको देखने मिलता है। उसी के साथ बेजल्स की अगर मैं बात करूँ तो काफी स्लिम बेजल्स आपको देखने मिलते हैं, जो यहाँ पे आपको 97.2% screen to body ratio provide करते हैं। और यहाँ पे अगर हम बात करेंगे इसके पैनल की तो यहाँ पे आपको वीए पैनल देखने मिलता है, जो यहाँ पे आपको काफी बढ़िया व्यूइंग एंगल्स प्रोवाइड करता है। सो गाइस ओवरऑल यहाँ पे आपको काफी बढ़िया डिस्प्ले इसमें देखने मिलता है।
उसी के साथ इस पर्टिकुलर टीवी में आपको out of the box Android 10 देखने मिलता है, जो कंप्लीटली बेस्ड है यहाँ पे एंड्रॉयड 10 टीवी ओएस पे। और उसी के साथ यहाँ पे आपको कई सारे प्री लोडेड एप्लीकेशंस भी इसमें देखने मिलते हैं। अगर आपको एडिशनल एप्लीकेशंस यहाँ पे डाउनलोड करना है तो डायरेक्टली प्ले स्टोर से जाके आप एन नंबर ऑफ एप्लीकेशंस यहाँ पे डाउनलोड कर सकते हो। और यहाँ पे आपको सिक्सटीन जीबी की बिल्ट इन स्टोरेज देखने मिलती है। सो यहाँ पे प्ले स्टोर से आप कई सारे डिफरेंट एप्लीकेशंस इसमें डाउनलोड कर सकते हो। एंड प्लस गाइस इस पर्टिकुलर टीवी में आपको Built-In Google Assistant भी देखने मिलता है। सो रिमोट कंट्रोल की हेल्प से तो बट ऑब्वियस आप Google Assistant को यहाँ पे एक्टिवेट कर ही सकते हो, बट डायरेक्टली कमांड दे के भी यहाँ पे एक्टिवेट कर सकते हो। सो सबसे पहले यहाँ पे जो पीछे का बटन है उसे हम अनम्यूट करते हैं और उसके बाद यहाँ पे कमांड देना है okay Google, who is tech unboxing.
According to Hindustan Times, meet Abhijit Desai of Tech Unboxing, a dedicated channel for unboxing gadgets from popular brands.
उसी के साथ कुछ और भी कमांड्स दे सकते हो, okay Google, what's the temperature outside.
The current temperature in Navi Mumbai is 91 degrees due to the current humidity.
So guys कुछ इस तरीके से आप Built-In Google Assistant का भी यहाँ पे मजा ले सकते हो। और अगर आपको चाहिए तो आप यहाँ पे जो पीछे बटन प्रोवाइड किया उसकी हेल्प से उसे म्यूट भी कर सकते हो। एंड उसी के साथ यहाँ पे हमने कई सारे इसके प्री लोडेड एप्लीकेशन है उन्हें टेस्ट किया। तो यहाँ पे नेटफ्लिक्स को हमने टर्न ऑन किया था। नेटफ्लिक्स पे आप काफी बढ़िया डॉल्बी विजन कॉन्टेंट वॉच कर सकते हो, फोर के यू एच डी कॉन्टेंट भी यहाँ पे काफी बढ़िया तरीके से देख सकते हो। और यहाँ पे नेटफ्लिक्स में हमें कोई भी लैग महसूस नहीं हुआ, काफी बढ़िया तरीके से नेटफ्लिक्स यहाँ पे चल रहा था। उसी के साथ यहाँ पे हमने अमेजॉन प्राइम वीडियो भी इसमें टेस्ट किया, जहां पे आप यू एच डी कंटेंट इसमें वॉच कर सकते हो। और ये भी एप्लीकेशन यहाँ पे काफ़ी स्मूथली वर्क कर रहा था। एंड नेवर the least यहाँ पे हमने यूट्यूब को भी टर्न ऑन किया था और आप देख सकते हो यहाँ पे यूट्यूब में आप 4K videos भी इसमें प्ले कर सकते हो काफ़ी आसानी से। और यहाँ पे यूट्यूब भी बहुत ही बढ़िया तरीके से वर्क कर रहा था। सो गाइज ओवरऑल जितने भी सारे प्री लोडेड एप्लीकेशंस आपको इसमें देखने मिलते हैं बहुत ही अच्छी तरीके से यहाँ पे वर्क करते हैं। उसी के साथ हम बात करेंगे इसमें कास्टिंग की। सो यहाँ पे आप डायरेक्टली आपका एंड्रॉयड फोन इसमें काफ़ी आसानी से कास्ट कर सकते हो और यहाँ पे भी आपको कोई भी लैग महसूस नहीं होगा। और अगर आपको चाहिए तो आप आईफोन भी डायरेक्टली इस पर्टिकुलर टीवी में यहाँ पे कास्ट कर सकते हो। So guys both Android and iOS device दोनों भी डिवाइसेस को आप इसमें काफ़ी आसानी से कास्ट कर सकते हो। एंड उसी के साथ बहुत सारे लोग मुझे यहाँ पे गेमिंग के बारे में पूछेंगे, तो जी हाँ गाइज इसमें आप Built-In गेमिंग भी कर सकते हो। सो प्ले स्टोर से आपको यहाँ पे कई सारे गेम्स मिलेंगे, उन्हें आप डाउनलोड कर सकते हो। तो सबसे पहले यहाँ पे आपको ब्लूटूथ गेम पैड भी इसमें कनेक्ट करना है, क्योंकि कुछ गेम्स के लिए आपको एक ब्लूटूथ गेम पैड की ज़रूरत है। और आप देख सकते हो यहाँ पे ब्लूटूथ की हेल्प से काफ़ी आसानी से मैंने गेम पैड कनेक्ट कर दिया है। और यहाँ पे जो डेड ट्रिगर गेम है उसे हम खेलेंगे और यहाँ पे बहुत ही स्मूथली ये गेम यहाँ पे चल रहा है। कंट्रोलर की हेल्प से यहाँ पे मैं गेम खेल रहा हूँ, कोई भी लैग मुझे यहाँ पे महसूस नहीं हुआ। सिमिलरली कंट्रोलर की हेल्प से यहाँ पे हमने एसफाल्ट 8 गेम भी इसमें खेला और एसफाल्ट 8 गेम भी यहाँ पे काफ़ी स्मूथली वर्क कर रहा था। सो जी हाँ गाइस, गेम पैड की हेल्प से आप कई सारे गेम्स इसमें खेल सकते हो। एंड बेसिक गेम्स की अगर मैं बात करूँ, जैसे कि बीच बगी रेसिंग गेम, जिसे आप डायरेक्टली रिमोट कंट्रोल की हेल्प से यहाँ पे खेल सकते हो, वो भी गेम यहाँ पे काफ़ी स्मूथली वर्क कर रहा था। सो जी हाँ गाइस, कंट्रोलर की हेल्प से भी आप इसमें गेम खेल सकते हो और अगर आपको चाहिए बेसिक गेम्स आप रिमोट कंट्रोल की हेल्प से भी यहाँ पे खेल सकते हो। एंड जी हाँ गाइस, यहाँ पे अगर मैंने ब्लूटूथ की बात कर ही दी है तो इसमें आपको ब्लूटूथ वर्जन 5.0 देखने मिलता है। सो अगर आपको चाहिए तो आप डायरेक्टली ब्लूटूथ हेडफोन्स भी इसमें कनेक्ट कर सकते हो और बिना किसी को डिस्टर्ब किए हुए यहाँ पे काफ़ी बढ़िया तरीके से कॉन्टेंट वॉच कर सकते हो। सो गाइस, ब्लूटूथ की हेल्प से आप एक्सटर्नल स्पीकर भी इसमें कनेक्ट कर सकते हो। एंड उसी के साथ हम बढ़ेंगे इसके स्पीकर्स की तरफ, तो यहाँ पे आपको डाउन फायरिंग 24 वॉट्स के स्पीकर इसमें देखने मिलते हैं, जहाँ पे दो मेन स्पीकर्स के ड्राइवर्स उन्होंने प्रोवाइड किए हैं, दो ट्विटर स्पीकर्स आपको देखने मिलते हैं। प्लस गाइज ये जो स्पीकर्स है ये डॉल्बी ऑडियो सपोर्ट करते हैं और अगर आप एच डी एम आई आर्क से यहाँ पे कनेक्ट कर रहे हो तो डॉल्बी एटमॉस सपोर्ट भी यहाँ पे आपको देखने मिलता है। तो यहाँ पे मैं एक सैम्पल वीडियो प्ले करूंगा जिसमें आप सुन सकते हो इसकी साउंड क्वालिटी।
Lock down the street, so we chop it, so we do it. This is when you come fi lock down the street, alright. So we chop it, so we do it. Like when we lock down the street, so we chop it, so we do it. This is when you come fi lock down the street. All I pull up, you go play back again. And everybody say yeah, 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 yeah. All I pull up, you go play back again. See the
सो गाइस जैसे आपने सुनी इसकी साउंड क्वालिटी, बहुत ही अच्छी साउंड क्वालिटी आपको देखने मिलते हैं, बेस हो गया या फिर वोकल्स हो गए। सो 24 वॉट्स के हिसाब से बहुत ही अच्छी साउंड क्वालिटी है। उसी के साथ हम बात करेंगे इसके रिमोट की, तो काफ़ी स्लीक रिमोट कंट्रोल यहाँ पे आपको देखने मिलता है, जिसके ऊपर उन्होंने बिल्ट इन माइक या फिर गूगल असिस्टेंट का भी फंक्शन इंक्लूड किया है। यहाँ पे आपको डेडिकेटेड बटन देखने मिलता है Netflix, YouTube, Amazon Prime Video का। सो गाइज ओवरऑल काफ़ी sleek and simple remote control उन्होंने यहाँ पे प्रोवाइड किया है। एंड येस गाइज, ये जो रियलमी का 50 इंच का स्मार्ट 4K टीवी है, यहाँ पे आपको काफ़ी अच्छे फीचर्स देखने मिलते हैं। प्राइसिंग की अगर मैं यहाँ पे स्पेसिफिकली बात कर रहा हूँ तो इस पर्टिकुलर वीडियो को मैं लॉन्च से पहले शूट कर रहा हूँ, तो अभी फ़िलहाल मेरे पास इसकी प्राइसिंग अवेलेबल नहीं है, बट जैसी ये वीडियो लाइव जाएगी, जिस दिन ये वीडियो लाइव रहेगी, यहाँ पे नीचे डिस्क्रिप्शन में या फिर कमेंट बॉक्स में पिन की हुई इसकी प्राइसिंग आपको ज़रूर मिलेगी। सो गाइस स्टे ट्यून, और मुझे पता है रियलमी बहुत ही कॉम्पिटिटिव प्राइस इस टीवी का रखने वाला है। सो गाइस अगर किसी को इस पर्टिकुलर टीवी को परचेस करना है तो लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहां पे जाके आप इसे परचेस कर सकते हो। सो गाइस बस यही था आज का वीडियो। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए और ऐसी ही टेक रिलेटेड अनबॉक्सिंग के लिए प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को। और दोस्तों और एक इंपॉर्टेंट बात, प्लीज़ मेरा फेसबुक पेज और इंस्टाग्राम पेज भी लाइक कीजिए। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।